गुड मॉर्निंग। पिछले वीडियोस में हम राजस्थानी चित्रकला के विषय में अध्ययन कर रहे थे, जिसके अंतर्गत हमने हाड़ौती स्कूल और ढूंढाड़ स्कूल को देखा था। आज हम राजस्थानी चित्रकला को राजस्थान में अमूर्त कला आंदोलन से कंटिन्यू करेंगे। अमूर्त कला व्यक्तिगत संवेगों एवं मनोभावों की कलात्मक प्रस्तुति है। अमूर्त कला रंग रेखाओं एवं आकार की शुद्ध भाषा है। इसमें कलाकार कृति सृजन में ऐसे रंगतों एवं रूपाकारों का सृजन करने लगा जो संसार में विद्यमान नहीं है। यह कला सत्तर के दशक में आरंभ हुई। राजस्थान में अमूर्त कला के चित्रकार ज्योति स्वरूप, इनका जन्म जोधपुर में हुआ। राजस्थान में अमूर्तांकन की साहसिक शुरुआत करने वाले चित्रकारों में ज्योति स्वरूप अग्रणी कलाकार हैं। इनकी वैविध्यपूर्ण अमूर्त चित्राकृतियों ने राज्य में अमूर्तांकन की नींव डाली। इनकी इनर जंगल, शिव शक्ति और ज्योति स्वरूप शीर्षकों से बनी चित्र श्रृंखलाएँ विशेष रूप से चर्चित हुई। इनके गुरु कंवल कृष्ण थे। बीकानेर में जन्मे तीन चित्रकारों में प्रेमचंद्र गोस्वामी, आर बी गौतम और रंजन गौतम ने अमूर्तांकन की श्रृंखला को न केवल संभाला बल्कि उसे एक ठोस आधार और विकासमान गति दी। रंगशयन प्रेमचंद गोस्वामी की प्रसिद्ध चित्र श्रृंखला है। प्रेमचंद गोस्वामी व आर बी गौतम ने जयपुर में पहली बार द्विव्यक्तीय चित्रकला प्रदर्शनी 1966 में आयोजित की। हॉरर आर बी गौतम की प्रमुख चित्र श्रृंखला है जो इंदिरा गांधी हत्याकांड से संबंधित है। मोहन शर्मा राजस्थान में अमूर्त चित्रांकन की एक सौंदर्यमयी रंग श्रृंखला प्रस्तुत कर, करके कला क्षेत्र में अपनी विशिष्ट पहचान कायम करने वाले नाथद्वारा में जन्मे चित्रकार स्वर्गीय मोहन शर्मा का योगदान इस दिशा में मील के पत्थर के समान है। उनके चित्रों ने गहरे से हल्के होती रंग छाया और रंग परतों से वांछित प्रभाव उत्पन्न करके सुखद रंगानुभूति से सराबोर किया है। डेजर्ट श्रृंखला, कॉस्मिक क्रिस्टल, स्टिल लाइफ और इंटीरियर इनकी प्रसिद्ध चित्र श्रृंखलाएं हैं। मोहन शर्मा राजस्थान में प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप के संस्थापक सदस्य रहे हैं। इन्हें उन्नीस सौ सत्तासी अट्ठासी में राजस्थान ललित कला अकादमी के सर्वोच्च सम्मान कलाविद से सम्मानित किया गया। विद्यासागर उपाध्याय कैनवास पर पहले श्वेत श्याम अमूर्तांकन करके फिर रंगों से छाया के वैविध्यपूर्ण प्रयोग करने वाले विद्यासागर उपाध्याय अकेले ऐसे चित्रकार हैं और इस क्षेत्र में इन्होंने अपनी खास जगह बनाई है। अमूर्तन के जरिए बिंब उभारने, प्रकृति के रहस्य खोलने और एक अद्भुत चित्र सम्मोहन उत्पन्न करने में वे अपनी सानी नहीं रखते। इनके चित्र प्रकृति, मन की संवेदना एवं खट्टी मीठी अनुभूतियों पर आधारित हैं।
कलाविद सुरेश शर्मा। सुरेश शर्मा का सृजन आकृति रहित अमूर्तता का है। रेड ऑन रेड इनकी उत्कृष्ट कृति है। इन्हें राजस्थान ललित कला अकादमी द्वारा उन्नीस सौ चौरासी पचासी में कलाविद सम्मान तथा 2015 में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया। लक्ष्मी लाल वर्मा ने टकमन 28 के संस्थापक सदस्य व राजस्थान में सर्वप्रथम छापा चित्रों की क्रांति लाने में अग्रणी कलाकार रहे। वे अमूर्त कला के चित्रकार भी हैं। इनके चित्र मोंद्रिया की कला एवं Friz Hall American hard edge से प्रभावित हैं। अब्दुल करीम टेंशन इनकी प्रमुख श्रृंखला है। ये अमूर्त चित्रकार हैं। अन्य चित्रकार शब्बीर काजी, सुभाष केकर, भवानी शंकर शर्मा, हर्षिव शर्मा, हरिशंकर गुप्ता आदि हैं। राजस्थान में कला प्रोन्नति के प्रमुख केंद्र। राजस्थान ललित कला अकादमी। राजस्थान में चित्र, शिल्प, वास्तु व संबंधित कलाओं के क्षेत्र में अध्ययन को प्रोत्साहित करने, इस क्षेत्र में शोध कार्यों की अभिवृद्धि के लिए तथा विकास की धारा के अनवरत प्रयास के लिए राजस्थान ललित कला अकादमी की स्थापना 24 नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन में की गई। इनका उद्घाटन भारत के तत्कालीन उपराष्ट्रपति डॉक्टर एस राधाकृष्णन ने किया। इनके प्रथम अध्यक्ष राज्य रत्न प्रताप राय जी मेहता थे। प्रारंभ में यह अकादमी एक सरकारी विभाग था, किंतु 1959 में इसे स्वायत्त संस्था बना दिया गया। अकादमी द्वारा वरिष्ठ कलाकारों को उनके कला योगदान के लिए राज्य का सर्वोच्च कला सम्मान कलाविद फेलोशिप भी प्रदान किया जाता है। सबसे पहले कलाविद की उपाधि राज्य के वयोवृद्ध चित्रकार श्री राम गोपाल विजयवर्गीय को दी गई थी। जवाहर कला केंद्र जयपुर। एक ही छत के नीचे प्रदर्शनकारी व दृश्य कलाओं के प्रदर्शन व विभिन्न कलात्मक आयोजनों के उद्देश्य को साकार करने हेतु वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में जवाहर कला केंद्र जयपुर की स्थापना की गई। इसका उद्घाटन 8 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को तत्कालीन राष्ट्रपति श्री शंकर दयाल शर्मा द्वारा किया गया था। इसके शिल्पकार चार्ल्स कोरिया थे। उन्होंने इसका निर्माण नवग्रहों को आधार मानकर किया था। जवाहर कला केंद्र जयपुर के परिसर में ही शिल्पग्राम भी बनाया गया है। Rajasthan school of art. Jaipur Maharaja Ram Singh ने जयपुर में 1857 में कला शिक्षा की व्यवस्था के ध्येय से हुनरी मदरसा डॉक्टर सी एस वेलेंटाइन के आश्रयत्व में स्थापित किया। सन अठारह सौ छियासठ ईस्वी में इस संस्थान का नाम Maharaja school of arts and craft कर दिया गया। स्वतंत्रता के बाद इसका नाम राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट किया गया। वनस्थली विद्यापीठ निवाई टोंक। उन्नीस सौ सैंतीस में वनस्थली विद्यापीठ में प्रोफेसर देवकी नंदन शर्मा ने चित्रकला विभाग की स्थापना की। राजकीय महाविद्यालय बूंदी। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी में हुई थी। इसे पहले हार्डेंद्र कॉलेज के नाम से भी जाना जाता था। इसमें स्नातक स्तर पर चित्रकला विषय का प्रारंभ उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी में हुआ। स्नातकोत्तर स्तर पर चित्रकला विषय तुलिका कलाकार परिषद उदयपुर। प्रसिद्ध शिक्षा शास्त्री प्रोफेसर वी वी जॉन, सुविख्यात कलाकार त्रय गोवर्धन लाल जोशी, पी एन चोयल, मोनी सान्याल द्वारा सर्वप्रथम तरुण कलाकार परिषद की उदयपुर में स्थापना की गई। इसके प्रथम अध्यक्ष गोवर्धन लाल जोशी थे। बाद में एक बंगाली शिक्षक बी के रॉय के सुझाव पर इसका नाम तरुण कलाकार परिषद से बदलकर तुलिका कलाकार परिषद कर दिया गया। टकमन 28 उदयपुर। इसकी स्थापना ओडी उपाध्याय, सुरेंद्र शर्मा, शैल चोयल, लक्ष्मीलाल वर्मा, विद्यासागर उपाध्याय, मंगल सक्सेना आदि द्वारा 28 फरवरी उन्नीस सौ अड़सठ में की गई। इसके अध्यक्ष लक्ष्मीलाल वर्मा बने। Progressive artist group PAG Jaipur. सृजन धर्मी कलाकारों, कला प्रेमियों और कला समीक्षकों के संगठन प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप जयपुर का गठन 15 अगस्त 1970 को जयपुर में हुआ। कलावृत्त जयपुर। वर्ष 1970 में जयपुर में संगठन की स्थापना की गई। महेंद्र कुमार शर्मा सुमहेंद्र इसके प्रथम अध्यक्ष बने। आज उदयपुर। प्राचीन अर्वाचीन कला धरोहरों को जीवंत बनाए रखने, इसे नया परिवेश प्रदान करने और सृजन कार्य को जीवन का अभिप्राय बनाकर समाज में सांस्कृतिक एवं सौंदर्य बोध जागृत करने के उद्देश्य से दृश्य एवं प्रदर्शनकारी कलाओं को प्रोत्साहन देने के लिए आज दृश्य एवं प्रदर्शन कला संस्था की स्थापना उदयपुर में 1979 में हुई। शीला शर्मा को इसका प्रथम अध्यक्ष बनाया गया। ये राजस्थान का ऐसा कला संगठन है जो दृश्य कला के साथ साथ प्रदर्शनकारी कला को भी प्रोत्साहन देता है। राजस्थान कला केंद्र जयपुर। इस कला संस्था की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में जयपुर में हुई। प्रदर्शन कार्यों के आयोजन के अलावा कला शिक्षा के माध्यम से कला चेतना उत्पन्न करना संस्था का प्रमुख ध्येय रहा है। आदर्श लोक बीकानेर। सन 1969 में बीकानेर में स्थापित यह संगठन बच्चों की मौलिक कला प्रतिभा को प्रोत्साहन के माध्यम से समाज में सांस्कृतिक चेतना जागृत करने की दिशा में प्रयासरत है। रंगबोध कोटा। चित्रकार राजकुमार ने कोटा के चित्रकारों सुभाष केकरे, मोहम्मद शफ़ी व अन्य कुछ मित्रों के साथ मिलकर कला को समर्पित रंगबोध का उन्नीस सौ इकहत्तर में कोटा में गठन किया। साहित्य कला मंदिर कोटा। यह संस्था ललित कला के उत्थान और तत्संबंधी शोध के उद्देश्य से कोटा में उन्नीस सौ चौहत्तर में स्थापित की गई थी। कलम बूंदी। राजस्थान के हाड़ौती क्षेत्र में कला के विकास और इस क्षेत्र की कला का परिचय राजस्थान की नहीं वरन देश के विभिन्न अंचलों तक कराने के उद्देश्य से बूंदी में कलम की स्थापना उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में हुई। इस संस्था ने बूंदी शैली के उन्नयन में उल्लेखनीय योगदान दिया। इसके संस्थापक अध्यक्ष स्वर्गीय श्री रमेश सत्यार्थी थे। धोरा कला संस्थान जोधपुर। इस संस्थान की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में जोधपुर में की गई। समूह प्रदर्शनियों, एकल प्रदर्शनियों, कार्यशालाओं व अन्य आयोजनों के माध्यम से यह संस्था आम आदमी में सौंदर्य चेतना प्रस्फुटित करने की दिशा में निरंतर कोशिश करती रही है। मयूर सिक्स वनस्थली। वनस्थली विद्यापीठ के सृजनशील कलाकारों की लघु कला संस्था मयूर सिक्स का गठन 1980 में हुआ। इसके संस्थापक कलाविद स्वर्गीय श्री देवकी नंदन शर्मा थे। Fine art expression society face Jaipur. भारतीय और राजस्थानी पारंपरिक कला के संवर्धन के उद्देश्य से इस संगठन की स्थापना की गई। इसके संस्थापक अध्यक्ष श्री वेदपाल शर्मा बन्नू थे। चितेरा जोधपुर। इन्हें बालकों में विकासोन्मुख कला के गुण को खोजने, परखने और उसे निखार कर बालकों को एक रोजगार रूपी आयाम देने के उद्देश्य को लेकर चितेरा संस्था की स्थापना जोधपुर में उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में की गई। Art council of Rajasthan Jaipur. Rajasthan में दृश्य व प्रदर्शनकारी कलाओं के उचित प्रदर्शन, उनके कलाकारों को उचित अवसर व मंच प्रदान करने तथा उन्हें सम्मानित करने के उद्देश्य से आर्ट काउंसिल ऑफ राजस्थान की स्थापना 1990 ईस्वी में जयपुर में की गई। इस संगठन के सूत्रधार श्री समंदर सिंह खंगारोत थे। आकार अजमेर। आकार कला समूह की स्थापना 1991 में राजस्थान के अजमेर जिले के चित्रकार लक्ष्यपाल सिंह राठौड़, महेश खारोल, सुभाष कुल्हरी, किरीट छत्री व प्रहलाद शर्मा के प्रयासों से हुई। इसके अध्यक्ष डॉक्टर अनुपम भटनागर बने। अंकन भीलवाड़ा। राजस्थान की ललित कला, लोक कला व शिल्प कला की प्रवृत्तियों के प्रोत्साहन एवं विकास के लिए और प्रांत की सांस्कृतिक एकता स्थापित करने के महती उद्देश्य से अंकन की स्थापना सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे में भीलवाड़ा में की गई।
अलंकृति कलाकार समूह अजमेर। इस समूह की स्थापना वर्ष 1997 में कलाविद राम जायसवाल द्वारा अजमेर में की गई। इसके अध्यक्ष राम जायसवाल बने। सरस्वती कला केंद्र जयपुर। परंपरागत लघु चित्र शैली के चित्रकार बाबूलाल मारोठिया द्वारा इस संस्था की स्थापना की गई। वी कोटा। यह ग्रुप हाड़ौती के युवा कलाकारों द्वारा 1999 में स्थापित किया गया था। Visual art society for teachers V A S T Udaipur. जुलाई 2001 में वास्ट की स्थापना उदयपुर, राजस्थान में हुई। हस्ताक्षर जयपुर। कला के सर्वांगीण विकास हेतु इस संस्था की स्थापना जयपुर में की गई। इसके संस्थापक सदस्यों में एकेश्वर हटवाल, सुनीत घिल्डियाल, ध्रुव यादव, महेंद्र प्रताप व रामकिशन अडिग आदि हैं। आयाम कला व संस्कृति संस्थान जयपुर। कला व संस्कृति को बढ़ावा देने के उद्देश्य से आयाम कला व संस्कृति संस्थान की स्थापना प्रोफेसर चिन्मय मेहता द्वारा जयपुर में की गई। आकृति कला संस्थान भीलवाड़ा। कला को समर्पित इस संस्थान की परिकल्पना व आधारशिला मूर्ति शिल्पी गोवर्धन सिंह पंवार, चित्रकार श्याम सुंदर राजानी व कैलाश चंद्र पालिया द्वारा वर्ष 2012 में रखी गई। बूंदी ब्रश बूंदी। पारंपरिक बूंदी शैली के कलाकारों के अभाव को दूर करने व बूंदी शैली की ऐतिहासिकता को उजागर करने के उद्देश्य से बूंदी ब्रश संस्थान की स्थापना जनवरी 2014 में बूंदी में की गई। इस संस्था के संस्थापक अध्यक्ष डॉक्टर युवराज सिंह हैं। नागरीदास कला संस्थान किशनगढ़ अजमेर। इसकी स्थापना किशनगढ़ अजमेर में की गई। सप्तकिरण बीकानेर, कैनवास अजमेर में स्थापित। जोधपुर कला परिषद जोधपुर में स्थापित संस्थान है।